फ़िल्म इंडस्ट्री के एक शख्स ने किया दावा कि अक्षय को Star उन्होंने बनाया है। उन्होंने ये भी कहा कि अक्षय की लाइफ में जब तक मैं नहीं आया, तब तक Akshay Kumar को फ़िल्म इंडस्ट्री में गरीबों का MithunChakraborty कहा जाता था। मेरे आने से ही अक्षय का करियर जो है वो ऊपर चढ़ा है और अक्षय Star बना है। यह खुलासा किया है किसी डायरेक्टर, प्रोड्यूसर या कास्टिंग डायरेक्टर ने नहीं, बल्कि एक प्लेबैक सिंगर ने। अभिजीत भट्टाचार्य इनका नाम है, जो अक्सर अपने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स के लिए सुर्खियों में रहते हैं। उन्होंने अब एक रीसेंट इंटरव्यू के दौरान Akshay Kumar के बारे में बात की। इनफैक्ट उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के बारे में ही बात की। उन्होंने बताया कि गाने का ऑफर अगर स्टार्स के लिए आता है तो वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन अगर एक्टर यानी कि जो Star नहीं है उन एक्टर के लिए आता है तो वो गाने गाने से कोई मतलब नहीं है। उनका कहना है कि स्टार्स के अलावा अगर आप किसी एक्टर के लिए गाने गाते हैं तो उसकी कोई कीमत नहीं होती है। इस बात को समझाने के लिए उन्होंने शाहरुख खान और सुनील शेट्टी का एग्जाम्पल दिया है। उन्होंने कहा कि शाहरुख जब बोलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे क्लास है, वहीं सुनील शेट्टी जो है वो रफ टफ है। उनका कहना है कि जहां शाहरुख के लिए अलग अंदाज में गाना पड़ता है, वहीं सुनील शेट्टी के गाने के लिए आक्रामक और जंगली होना पड़ता है। आगे वो कहते हैं कि वैसे मैंने शाहरुख और सुनील शेट्टी दोनों के लिए गाने गाए हैं और दोनों पर फिल्माए गए गाने हिट रहे हैं। इसके आगे वो अक्षय के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि मेरे संगीत ने अक्षय को Star बनाया। जब वो लॉन्च हुए थे तब वो Star नहीं थे। अक्षय को पहले गरीबों का MithunChakraborty माना जाता था, वैसे ही जैसे MithunChakraborty को गरीबों का अमिताभ बच्चन माना जाता था। उन्होंने कहा कि प्लेबैक सिंगिंग में बड़ी ताकत होती है, किसी भी एक्टर को Star बनाने की ताकत रखता है एक प्लेबैक सिंगर, फिर चाहे राज कपूर हो, दिलीप साहब हो या फिर राजेश खन्ना हो। उन्होंने कहा कि खिलाड़ी फिल्म के बाद Akshay Kumar Star बने थे और इसी फिल्म में मैंने वादा रहा सनम गाना गाया था। ये गाना तो हिट हुआ ही, इनफैक्ट इसके बाद उनकी कई फिल्मों का टाइटल जो है उसमें खिलाड़ी शब्द रखा गया। मेरी आवाज़ उन पर सूट होती है और कई एक्टर्स इससे पहले अक्षय को Star नहीं मानते थे, लेकिन जैसे ही मेरी आवाज़ अक्षय के साथ आने लगी तब से वो Star बन गए। तो कुछ इस तरीके से अभिजीत भट्टाचार्य ने अक्षय को स्टारडम दिलवाने का क्रेडिट खुद लिया है, यानी कि ना Akshay Kumar के मार्शल आर्ट्स और लुक्स और ना ही Akshay Kumar का स्ट्रगल कुछ काम का था, ना प्रमोद चक्रवर्ती जिन्होंने Akshay Kumar को पहला चांस दिया उन्होंने कोई बड़ा काम किया। बड़ा काम अभिजीत भट्टाचार्य ने किया जिनके गाने की वजह से Akshay Kumar Star बने। प्लेबैक सिंगिंग बहुत ज़रूरी है और गाने एक्टर्स और फिल्मों को हिट करवाया करते थे नाइन्टीज़ में, लेकिन ये जो स्टेटमेंट है ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मीन लगता है।